बिना माँ बाप की मर्जी के ही कुछ बच्चे अपने जीवन का बहुत बड़ा महत्वपूर्ण फैसला ले बैठते हैं और वो जीवन का महत्वपूर्ण फैसला यही होता है, किसी लड़की के साथ भाग गए, किसी लड़के के साथ लड़की भाग गई, घर वाले देखते रह गए, उनकी बेइज्जती करवा दी पूरे समाज के अंदर। तो ऐसे फैसले ज़्यादातर आज के समाज में बच्चे और बच्चियाँ अपनी आज़ादी का भ्रम डाल करके लेते हैं, यानी कि कहते हैं कि भाई हम आज़ाद हैं, अपनी मर्जी से अपना जीवन साथी चुनेंगे। लेकिन उनको ये पता नहीं होता आज़ाद तो तुम हो, लेकिन अभी तुम्हारी इतनी उम्र नहीं है कि दूसरा जीवन साथी किस तरह का होगा इसकी पहचान कर सको। माँ बाप के पास बहुत ही उम्र का एक, कहते हैं एक तरह से एक्सपीरियंस होता है और वो बता सकते हैं कि कौन इंसान हमारे बच्चे के लिए अच्छा होगा या बुरा होगा। तो यहीं पर मार खा जाते हैं बच्चे। तो दोस्तों इस तरह से आज की भी घटना कुछ इसी तरह की है, जहाँ पर एक लड़के और लड़की ने गलत फैसला लिया और उस गलत फैसले की वजह से एक लड़की की जान चली जाती है, जो कि तड़पती हुई इस दुनिया को छोड़कर चली जाती है। दरअसल दोस्तों गर्लफ्रेंड के साथ पहले तो प्रेमी ने हैवानियत की और 20 साल का ही प्रेमी था, 20-22 साल का। उसके बाद उसकी हत्या कर दी होटल के अंदर और हत्या करने के बाद व्हाट्सएप पर अपनी गर्लफ्रेंड की लाश का स्टेटस लगाया और फिर उसकी गर्लफ्रेंड के दोस्त जो थे उन्होंने जब वह स्टेटस देखा तो फिर पुलिस में इंफॉर्मेशन दी और फिर यहाँ पर मामला खुलता है। आखिर क्या हुआ था इस घटना के पीछे, पूरी सच्चाई यहाँ पर जानने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और Tirchhi baat चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों यह घटना केरल की है। केरल प्रदेश के अंदर 1 दिसंबर 2023 को यह घटना घटती है, यानी कि अभी की घटना है, जहां पर फौजिया नाम की एक लड़की रहती है जो कि फिलहाल 20 साल की है। और जब वह स्कूल टाइम में पढ़ा करती थी तभी से उसका एक लड़के से अफेयर हो जाता है और वह उस लड़के से छुपके से प्यार करती है और उससे शादी कर लेती है चुपके से। उस लड़के का नाम होता है मैकी और मैकी की उम्र उससे सिर्फ 2 साल बड़ी है। अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, ये दोनों शादी कर लेते हैं और तकरीबन इनकी शादी को 5 साल गुजर जाते हैं। दोनों ही मौज मस्ती कर रहे होते हैं। फौजिया है वह पढ़ाई लिखाई कर रही है, अब फिलहाल वह कॉलेज में है, प्राइवेट नर्सिंग कॉलेज में, और वहाँ पर वह पढ़ाई कर रही है और उसका प्रेमी उससे मिलने आया करता है, उसके साथ रहती है। शादी को 5 साल गुजर जाते हैं और यह 20 और 22 साल के हो जाते हैं। अब इनको एक बच्चा भी हो जाता है और उस बच्चा को फौजिया अनाथ आश्रम में छोड़ देती है। यानी कि एक देखिए दोस्तों, बच्चा पैदा कर लिया और बच्चा पैदा करने के बाद उसको पाल नहीं सकती है, कॉलेज में पढ़ रही है, उसको अनाथ आश्रम में डाल दिया है, उसकी ज़िंदगी जहन्नुम बना दी है जीते जी। अब यहाँ पर क्या होता है, कुछ दिनों और गुजरते हैं तो अब यहाँ पर जो फौजिया होती है उसके बॉयफ्रेंड का नाम मैकी होता है जो कि 22 साल का है।
उसको अपने बॉयफ्रेंड के ऊपर शक होता है कि इसका अफेयर किसी लड़की के साथ है और सच में ही मैकी का अफेयर किसी दूसरी लड़की के साथ में था भी। तो यहाँ पर फौजिया पकड़ लेती है उसको, उसके मोबाइल में फ़ोन में जब देखती है उनकी चैटिंग वगैरह, उनका फ़ोटोज़ वगैरह, तो यहाँ पर वह फौजिया अब अपने प्रेमी मैकी से लड़ाई करने लगती है। उससे कहती है तुमने मुझे धोखा दिया है, तुम दूसरी लड़कियों के साथ क्यों घूमते हो। मैकी उससे झगड़ा करता है और दोनों के बीच में जब झगड़ा होता है तो अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, जो फौजिया होती है वह पुलिस थाने में जाकर रिपोर्ट दर्ज करती है और मैकी को जेल हो जाती है। मैकी जेल में चला जाता है। अब जो फौजिया होती है वह अकेली रह जाती है और कुछ दिन गुजरने के बाद अब यहाँ पर जो मैकी होता है वह जेल से छूटकर वापस आ जाता है। जेल से छूटकर जैसे ही वापस आता है तो अब यहाँ पर इन दोनों का फिर से मिलन होता है। फौजिया कहती है कि अब के बाद तुम ऐसा मत करना, मैं तुम्हारे साथ ही रहूँगी। और यहाँ पर मैकी कहता है कि मुझे माफ़ कर दो, अब के बाद मैं ऐसा नहीं करूँगा। फिर से ये दोनों एक दूसरे के साथ रहने लगते हैं, लेकिन दोस्तों जिसके मुंह खून लग जाता है उसको फिर आम चीज़ें नहीं भाती हैं। जिसको जगह जगह होटल पर रोटी खाने की आदत लग जाती है वो फिर घर की रोटी नहीं खाया करता है। इसी तरह से मैकी को भी आदत लगी हुई थी लड़कियों के साथ घूमने की, तो दोबारा भी वह लड़कियों के साथ अब अफेयर बनाने लगता है और अब की बार तो वह कई लड़कियों के साथ प्रेम प्रसंगों में हो जाता है। उधर उसकी पत्नी फौजिया उससे कहती है कि तुम सही से रहना। मैकी कहता है कि मैं सही हूँ, बिल्कुल कोई दिक्कत ही नहीं है, लेकिन उसके अफेयर कई लड़कियों से चल रहे थे। अब यहाँ पर वह दोनों होटल में जाते हैं, ज़्यादातर वह होटल में ही जाया करते थे संबंध बनाने के लिए, क्योंकि अभी लोगों की नज़र में उन्होंने शादी नहीं की थी, चुपके से शादी की थी घर वालों से भी। अब ये दोनों होटल में जाते हैं संबंध बनाने के लिए, वहाँ पर संबंध बनाए जाते हैं और संबंध बनाने के बाद दोनों बैठे हुए बात कर रहे थे। तभी यहाँ पर जो फौजिया होती है मैकी के फ़ोन को देखने लगती है। मैकी के फ़ोन में उसकी बहुत सारी गर्लफ्रेंड्स के फ़ोटो उसको नज़र आ जाते हैं और अब फिर यहाँ पर फौजिया मैकी से फिर से झगड़ा करती है कि तुमने अब की बार तो कई गर्लफ्रेंड बना ली, पहले तो भी एक थी, तुम यह गलत काम छोड़ोगे या नहीं छोड़ोगे। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ, जब फौजिया खुद ही अपने घर वालों को धोखा देकर या फिर उससे शादी कर ली है उसने उस अपने बिना किसी को बताए, वही जब धोखा दे रही है तो उसको कौन सही आदमी मिलेगा। मैकी भी ऐसा ही था और फिलहाल भी वो वैसा ही है और वैसा ही वह रहेगा, क्योंकि इनकी जब नींव ही खराब थी तो आगे ही कौन सा ये वट वृक्ष बनने वाले थे। क्योंकि जो घर से भागकर शादी करते हैं, घर वालों को धोखा देकर शादी करते हैं, क्या गारंटी है वह आगे चल के अपनी पत्नी और अपने पति को धोखा नहीं देंगे, क्योंकि उनकी नीयत खराब हो चुकी है, वो आगे भी ऐसा ही करेंगे, आदत खराब जब हो जाती है। तो यहाँ पर मैं कि वही कर रहा था जो उसका स्वभाव था। पहले उसने भाग करके फौजिया के साथ शादी की है, तो अब वह और भी लड़कियों से मौज मस्ती ले रहा है। तो यहाँ पर इन दोनों के बीच में झगड़ा होता है होटल के कमरे में, और झगड़ा इतना बढ़ जाता है कि मैकी अपनी टी शर्ट उतारता है और टी शर्ट को अपनी पत्नी फौजिया के गले में लपेटकर उसको तब तक खींचता है जब तक उसके प्राण नहीं निकल जाते हैं। फौजिया तड़प तड़प कर मर जाती है और जैसे ही फौजिया मर जाती है उसके बाद मैकी उसकी लाश का फ़ोटो खींचता है और अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर उसका फ़ोटो लगा देता है। दोस्तों, उसके बाद जब उसका फ़ोटो व्हाट्सएप पर लग जाता है, इसी वजह से वह पकड़ में आता है, क्योंकि फौजिया के जो दोस्त थे वह देख रहे थे कि यहाँ पर फौजिया तीन दिन से कॉलेज नहीं आई है, आखिर उसके साथ हुआ क्या है। तो जब व्हाट्सएप पर स्टेटस देखते हैं वह मैकी के व्हाट्सएप पर, तो पता लग जाता है उनको कि इसकी तो मौत हो चुकी है और वह पुलिस में जाकर सारी कहानी पुलिस को बताते हैं और उस फोटोज़ को भी दिखाते हैं। पुलिस तुरंत उस मैकी को पकड़ लेती है, उसको फिर से जेल में डाल दिया जाता है। ये दोनों अय्यासी कर रहे थे और इनका जो बच्चा हुआ था वह अनाथ आश्रम में जीते जी ही इन्होंने अनाथ आश्रम में कर दिया था। मरने के बाद तो अनाथ आश्रम में रहेगा ही रहेगा, यानी कि बच्चे को जब भी कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर ये जिंदा रहते तब भी वह तो अनाथ आश्रम में था और मर गए तो भी अनाथ आश्रम में है। यानी कि उस बेचारे ने क्या बुरा लिखाया था कि जन्म से ही उसको इतने दुख भोगने पड़ रहे थे, जन्म से ही उसको अनाथ आश्रम में डाल दिया गया था। तो ऐसा होता है दोस्तों इन चक्करों में, कभी भी इन चक्करों में ना पड़ें, अपने आप को शुद्धता से रखें और एक कहते हैं सात्विकता से रहना इंसान बहुत ज़रूरी है। और सात्विकता से हर एक इंसान नहीं रह सकता, क्योंकि सात्विकता से रहने के लिए अरमानों को गला, अरमानों का गला घोटना पड़ता है, न जाने कितनी इच्छाओं का दमन करना पड़ता है, तब जाकर इंसान सात्विकता से और शुद्धता से रह सकता है जीवन के अंदर। गलत बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और गंदा बनने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। एक मिनट में गुंडा बन जाओ, एक मिनट में गंदा और गलत संगत में पड़ जाओ, वो एक मिनट का खेल है। लेकिन सात्विक और सीधा इंसान बनने के लिए बहुत ही सालों का परिश्रम करना पड़ता है और न जाने कितनी ही इच्छाओं का को दफन करना पड़ता है और बड़े हिसाब से समाज के सामने पेश होना पड़ता है, तब जाकर कुछ लोग कहते हैं कि भाई फलाना आदमी बहुत ही अच्छा है। तो सोचें, जीवन को समझें, जीवन क्या है और क्या जीवन की सच्चाई है। ऐसे गंदे कार्यों में पड़ेंगे तो जीवन बर्बाद ही होगा, इसलिए अपने जीवन को बर्बाद ना करें। दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो इनको शेयर ज़रूर कर दिया करें और अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें। जय हिंद, जय भारत।